हे गाइस देखो टाटा ग्रुप का स्टॉक, ठीक है, Tata Investment. तो फाइनली सर आज के डेट में Tata Investment में मतलब जो है सर्किट टूटता हुआ नजर आया है। फिर जाके दोपहर के आजू बाजू से, ठीक है, अराउंड वन ओ क्लॉक आप मान लीजिए, उसके बाद से सर सर्किट यहाँ पर लगता हुआ नजर आया, ऐसा है। तो सर अब तो ये देखोगे तो 47,000 करोड़ मतलब जो है, अब इसका पी भी अगर आप देखोगे तो सर लगभग 136 के बाजू में देखने को मिल रहा, जो कि ये बताता है कि सर थोड़ा महंगा हो रहा, स्टॉक थोड़ा महंगा हो रहा, कहीं ऐसा ना हो कि ऊपर से नीचे लाके सर गिरा दे। लेकिन, लेकिन अगर आप देखोगे तो Tata Investment जो देखने को मिल रहा है सर, ठीक है, इसकी कहानी खत्म होते हुए नजर आएगी और टाटा केमिकल का जो कहानी है सर ये शुरू होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि पिछले एक सालों से सर इसमें कोई भी तेजी नहीं देखने को मिली, मिली है। जनरली अगर हम देखते हैं तो सर ये 2021 से एक दो तीन साल अगर देखते हैं ऑलमोस्ट सर पिछले दो तीन सालों से इसमें कोई खास मूवमेंट नहीं देखने को मिला है। यहाँ से कुछ भी खास मूवमेंट नहीं देखने को मिला सर। देख लीजिए ये यहाँ पर टच कर रहा और ये यहाँ इसका लोअर पॉइंट यहाँ टच करता हुआ नजर आ रहा है सर, ऐसा ऐसा है सर। तो इससे क्या पता चलता है कि सर टाटा के जो स्टॉक नहीं चले हैं वहां पर ध्यान दीजिए, जो चल चुके हैं वहां ध्यान देंगे तो सर आपको कुछ खास बेनिफिट नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा सर। ये भी अगर देखें, देखेंगे तो बहुत लंबे समय से केवल सर कंसोलिडेट कर रहा है, साइडवे जाने की कोशिश कर रहा है सर ये जो स्टॉक है। सर टाटा ग्रुप की जो कंपनी लिस्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना, टाटा ग्रुप, ठीक है, तो इवन यहाँ पर जो एक कंपनी जो टाटा सन का जो लिस्ट होने वाला है सर, ठीक है ना, टाटा सन जो आपको बताया जा रहा है, ठीक है, तो इसी का पॉजिटिव इंपैक्ट आपको देखने को मिला सर टाटा ग्रुप के सारे स्टॉक्स में सर। और टाटा मोटर का अगर आप देखोगे, टाटा मोटर बोला जा रहा है सर कि उसमें से मतलब दो कंपनियां बाहर निकलेगी सर, ठीक है ना। डीमर्ज जब होगा वहां पर तो होगा क्या कि सर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ही तो वो लोग एक कदम आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं ना सर। तो पहला तो जो सर ये जो नई कंपनी देखने को मिल रही है इसके वजह से पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिला। दूसरा जो सर टाटा मोटर की वजह से जो वहां पर आपको देखने को मिला कि भाई और एक कंपनी आ, आ सकती है, उनका बिजनेस जो अलग अलग होता हुआ नजर आ जाएगा, इसकी वजह से सर टाटा केमिकल में बड़ा बेनिफिट कैसे होगा। तो देखिए टाटा मोटर सर जो अपने आप को डीमर्ज करने वाली है ना सर, ये इस वजह से ताकि इनके बिजनेसेस काफ़ी अच्छे तरीके से चल पाए सर और फोकस कर पाए सर ये अपने कोर बिजनेसेस के ऊपर, जो कम, जो मतलब जो जो सेगमेंट इनको ज़्यादा प्रॉफिट निकाल के दे रहा है उन पे ये ज़्यादातर फोकस कर पाए। इस वजह से, इस वजह से मतलब ईवी Market में तो सर अगर आप देखेंगे तो इनका 74% तो इनका सर मार्केट शेयर है, कितना 74%। अब सर मान लेते हैं कि ये अपने आप को अलग-अलग टुकड़े में कर लेते हैं और सारे टुकड़े पे सर फोकस करते हैं बिजनेस में, तो सर हो सकता है कि मतलब जो है इंडिया में आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में मतलब बहुत बड़े लेवल में ये बिजनेस करता हुआ नजर आ सकता है टाटा ग्रुप। आप देखिए उसके साथ साथ सर ये खबर देखने को मिली है इलेक्ट्रिक व्हीकल, तो सर उसमें बैटरी तो लगाए जाएंगे और जब बैटरी लगाएंगे सर, बैटरी तो बताया जा रहा है, आप देख सकते हो, तो बैटरी तो लगाया जाएगा ना, बिना बैटरी के तो चलेगा नहीं, क्योंकि सर प्रमोट कर रहे हैं वो लोग ईवी को। बताया जा रहा था Tata group to invest thirteen thousand crore, कितना 13,000 करोड़ सेटिंग आप यहाँ पर देख सकते हो। लिथियम आयन जो भी सेल मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री जो फैक्ट्री वगैरह है वो गुजरात में आपको देखने को मिल जाएगा।
तो ये करने वाले हैं सर गुजरात में और बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, क्योंकि सर अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बना रहे हो चलो भाई ठीक है, लेकिन सर उसके अंदर बैटरी भी तो लगेगा। अभी मान लेते हैं कि सर आपका बिजनेस बहुत ग्रो कर रहा है, तो सर इसमें बैटरी तो मेन फोकस करेगा, है कि नहीं है? क्योंकि डीजल वाले के अंदर डीजल, पेट्रोल के अंदर पेट्रोल, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर सर बैटरी चाहिए होगा। उसी तरीके से ये जो बोला जा रहा है ये बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है और ईवी Market को भी बूस्ट किया जा रहा है। तो सर दोनों का बेनिफिट इसको मिलता हुआ नजर आएगा। किसको मिलता हुआ नजर आएगा? तो सर टाटा केमिकल को, क्योंकि सर जो टाटा केमिकल है launch lithium ion battery recycling operation, तो सर इनका सारा मेन काम कौन करके देते हैं सर? वो देते हैं ये ग्रेविटा इंडिया के बारे में आपको पता है, ग्रेविटा इंडिया जो वो कंपनी है सर वो रिसाइकलिंग के लिए काम करती है। क्या रिसाइकलिंग? बैटरी रिसाइकलिंग। और उसका स्टॉक का प्राइस देखिए कहां से कहां चला गया सर। तो वही चीज मैं आपको बता रहा हूं कि सर जितना ईवी में बेनिफिट देखने को मिलेगा उतना ज्यादा टाटा केमिकल को भी बेनिफिट होता हुआ नजर आ जाएगा सर, और उनका बिजनेस बढ़ेगा तो बैटरी रिसाइकलिंग के लिए सर और ज़्यादा जो है इनको बिजनेसेस मिलते हुए नजर आ जाएंगे। तो अब ये अपने जितने भी बिजनेस को सेग्रीगेट कर रहे हैं, अलग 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 कर रहे हैं, तो सर और ये फोकस करेंगे तो सर होगा क्या कि इनका इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग होना चाहिए सबसे पहले। तो सर बैटरी का इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग होना चाहिए। और जब देखो आपको पता ही है सर टाटा टाटा सर मतलब हर एक चीज़ के ऊपर बहुत अच्छे से ध्यान रखता है। तो सर बैटरी के बहुत सारे वेस्टेज भी होंगे, तो वो किसको दिया जाएगा? टाटा केमिकल को दिया जाएगा सर, ठीक है। किसी भी तरीके से अगर मान लेते हैं टाटा के पुराने कार जो रहेंगे सर, पुराने कार, अब पुराने भी तो होते जाएंगे ना सर, है कि नहीं? साइकिल तो चलता रहता है, चाहे चलता रहता है साइकिल, है कि नहीं? तो सर मान लेते हैं ऐसा नहीं है कि डेली डेली कार बना के बेचेंगे और इनका कार मतलब जीवन भर चलता रहेगा सर, वो भी तो बेकार होते हैं। बहुत सारे टाटा के अगर कार देखोगे तो लगभग जो है मतलब बहुत ज़्यादा है सर, तो बहुत सारे खराब हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, या कुछ लोग बेच देते हैं, या फिर पुराने हो जाते हैं, या कुछ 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 प्रॉब्लम हो जाता है। तो सर उसको रिसाइकलिंग करना है ना, या बैटरी को फेंक देना सर। कार के अंदर बैटरी मेन पार्ट होता है बहुत ज़्यादा बैटरी, ठीक है। तो इस वजह से सर इस कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है टाटा केमिकल को, तो ध्यान रखिएगा। उसके साथ साथ टाटा केमिकल एंड इसरो, इन्होंने भी एमओयू साइन कर लिया सर, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, इन्होंने भी जो बैटरी के लिए इन्होंने भी साइन कर लिया सर। तो बैटरी रिसाइकलिंग में केवल टाटा का जो ईवी है उसके लिए नहीं सर, और भी कोई कंपनी है जो ज्वाइन करना चाहते हैं इनके साथ, जो ज्वाइन हैंड करके काम करना चाहती है टुगेदर, तो वो भी काम कर सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर। तो इस वजह से हुआ क्या कि इनके, इनके पास सर एक और सोर्स बढ़ गया, एक और सोर्स बढ़ गया जिनके वजह से लगभग जो है ये अपने बिजनेस को और आगे बढ़ा सकते हैं। तो टाटा केमिकल और एक कंपनी है सर गुजरात फ्लोरोकेमिकल, वो भी बैटरी के रिसाइकलिंग के लिए काम करती है, और एक केमिकल वाली कंपनी है। तो सर सबसे ज़्यादा बेनिफिट टाटा को ही देखने को यहाँ पर मिल रहा है। ये देखिए यहाँ पर बताया गया इलेक्ट्रिक व्हीकल के बारे में आपको बताया जा रहा है, ठीक है, Market एनालिसिस के बारे में बताया जा रहा है कि भाई यहाँ पर देख सकते हो market size is estimated at USD 62.07 billion आपको बताया जा रहा है। कहाँ पर? इन 2024 में कितना 62 मान के चलते हैं सर, ठीक है। एंड एक्सपेक्टेड टू रीच बताया जा रहा है यूएसडी 170 8.46 बिलियन बाय 2029 देख सकते हो। जो लगभग 62 बिलियन है सर, वो बताया जा रहा है 178 बिलियन होते हुए नजर आ सकता है सर, वो भी 2029 में। भाई 2024 तो हो ही चुका है सर। केवल आने वाले पाँच सालों के अंदर जो है बैटरी वाला Market पाँच छः गुना होता हुआ नजर आ जाएगा सर। अब सब ये इतना अगर बड़ा होता हुआ नजर आ जाएगा तो सोच लीजिए लगभग जितने बैटरी बनाने वाले, देखिए इसका Market ही सर एटलीस्ट मान लीजिए कि पाँच गुना हो रहा है, ठीक है, ये चार गुना ही मान लेते हैं, चार गुना हो जा रहा है, तो सर स्टॉक के प्राइस कितने टाइम हो जाएंगे, समझिए। अगर आप एक अच्छी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो ये मैं आपको बोला हूँ, इस वजह से Tata Investment बुरा नहीं है, मैं ये गलत नहीं बोला हूँ, बस मैं आपको एक डायलॉग की तरह बोल रहा हूँ कि Tata Investment की कहानी खत्म और टाटा केमिकल की स्टार्ट। इस तरीके से और भी अच्छे अच्छे स्टॉक आपको देखने को मिलेंगे। देखिए एक्चुअल में सर टाटा ग्रुप में सर टोटल 29 लिस्टेड कंपनी है, और लिस्ट हो जाएंगे तो हो जाएंगे, ठीक है, और जो इनके सब्सिडरी और बहुत सारे मिला के इनके पास बहुत सारी कंपनी है। तो सर इनमें से देखिए कि कौन सा ऐसा स्टॉक है जो अभी तक चला नहीं, उनके ऊपर फोकस कीजिए। वो स्टॉक के ऊपर फोकस मत कीजिए जो सर ऑलरेडी चल चुका है, नहीं तो सर फिर आपको मिलेगा कुछ नहीं, ऐसा है। देखिए ऐसे तो बहुत सारे ऐसे बैटरी कंपनी है हमारे इंडिया के अंदर, जैसे एक्साइड इंडस्ट्री, वो भी काफ़ी पुराना अच्छा है। अमर राजा बैटरी, ये भी सब लोगों को पता है सर, ठीक है। एच बी एल पावर देख सकते हो, एवरेडी इंडस्ट्री, ये भी शायद ब्रिटानिया ने खरीद रखा है एवरेडी इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है। हाई एनर्जी बैटरी, ये जो कंपनी है सर ये डिफेंस वगैरह के लिए ज़्यादातर बैटरी वगैरह बनाता है, डिफेंस के लिए। डिफेंस मतलब समझो कि एयरक्राफ्ट, रॉकेट, मिसाइल, क्रूड और जो सबमरीन होता है, ये सभी चीज़ों के लिए सर बैटरी बनाता है, ठीक है। तो ये सारे जो पैनासोनिक एनर्जी अगर आप देखोगे तो सर ये सारी चीज़ें जो है सर ये बैटरी बनाने वाली कंपनी है। तो सर ये वो बैटरी बनाने वाली कंपनी है, तो मैं आपको बोलूँगा कि देखिए और भी इंडिया में बहुत सारे बैटरी बनाने वाली कंपनी है जो देखो कुछ कंपनियों का कोर बिजनेस कुछ और है लेकिन कर कुछ और रहे हैं सर। जे एस डब्ल्यू आपको पता है सर, जिंदल जो इंडिया का सबसे बड़ा, टाटा से भी बड़ा सर स्टील में है, लेकिन वो कंपनी भी सर बैटरी के लिए इन्वेस्टमेंट कर रही है, देख सकते हो। तो J S W group sir, ठीक है। और अभी हाल फिलहाल में अनाउंस किया गया फोर्टी थाउजेंड करोड़, छोटा मोटा अमाउंट है क्या सर, फोर्टी थाउजेंड करोड़। अब ये बहुत बड़ी कंपनी सर, इनके भी ग्रुप है, बहुत बड़ा ग्रुप है इनका भी, ठीक है। तो सोच लीजिए फोर्टी थाउजेंड करोड़ कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं होता। ये किसके लिए किए जा रहे हैं सर, तो बताया जा रहा है यहाँ पर देख सकते हो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ईवी के लिए, ठीक है, ईवी बैटरी के लिए मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट आपको बताया जा रहा है, देख सकते हो ईवी बैटरी मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट यहाँ पर। तो इस टाइप के आपको लगभग जो है काफ़ी अच्छी आपको बेनिफिट आपको देखने को मिला है। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वाले कंपनियों पर ध्यान दीजिए, ये केवल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बना के बेनिफिट नहीं करेंगे सर, बैटरी बनाने वाले को भी बेनिफिट होगा। अगर मान लेते हैं सर कार बना रहे हैं तो सर टायर बनाने वाली कंपनी को भी बेनिफिट होगा, उसके जितने भी इक्विपमेंट वगैरह हैं सारी चीज़ें, तो सर उनको भी बड़ा बेनिफिट देखने को मिलता है। इस तरीके से मैं आपको बोलूँगा कि केवल टाटा के टाटा मोटर पर ही फोकस ना कीजिए और Tata Investment पे ही फोकस मत कीजिए, टाटा केमिकल पे भी फोकस मत कीजिए सर, सारे स्टॉक्स पे फोकस कीजिए। बहुत सारे स्टॉक हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। चलिए मैं आपको एक टास्क देता हूँ, टाटा ग्रुप का सबसे छोटा कंपनी, जो केवल मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एकदम उसका बाप रे बाप इतना रिटर्न निकाल के दिया है ना कि Tata Investment उसके सामने हाथ, हाथ दोनों हाथ जोड़ लेगा। टाटा ग्रुप की कंपनी है, देखो ये भी टाटा है, ये भी टाटा, ये Tata Investment है, ठीक है, जो आजकल के डेट में सब लोग जाना है। सब लोगों को लगता है बाप रे बाप Tata Investment बहुत बड़ा रिटर्न निकाल के दे रहा है, वो सर फिफ्टी थाउजेंड करोड़ की कंपनी है। मैं बोल रहा हूं केवल दो हज़ार करोड़ की कंपनी या एक हज़ार करोड़ की कंपनी आप बता सकते हो टाटा ग्रुप के अंदर जो Tata Investment से ज्यादा बड़ा रिटर्न निकाल के दे रखा है, बता सकते हो? नहीं बता सकते। नहीं, ऐसा नहीं है कि नहीं बता सकते, बता सकते हैं आप लोग, कोई दिक्कत नहीं अगर आपको पता है तो। अगर नहीं पता है तो आप कमेंट कीजिए या लाइक कीजिए, जितना ज्यादा हो सकता है लाइक कीजिए, ठीक है, मैं आपको बता दूंगा। सर हज़ार दो हज़ार करोड़ की Market कैप है, रिटर्न मैं आपको बताना चाहता हूं सर Tata Investment हाथ पैर पकड़ लेगा, इतनी छो-, इतनी छोटी कंपनी है, इतना बड़ा रिटर्न निकाल के दे रखा है सर Tata Investment के सामने, है टाटा का ही, याद रखिए। तो यही मैं आपको बोलना चाह रहा हूं सर, दो चार कंपनी के ऊपर ध्यान मत दीजिए, बहुत सारे हैं, ठीक है। कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए सर ज़्यादा से ज़्यादा, अगर आप उसके बारे में जानना चाहते हैं तो मैं और डिटेल उसके बारे में जानकारी निकालूंगा, ढूंढूंगा और आपको बताने की कोशिश करूंगा। जितना हो सके उतना लाइक कीजिए, लाइक करने में कोई पैसा नहीं लगता सर, कोई पैसा नहीं लगता।